रिया की गिरफतारी के बाद आज उनका एक ट्वीट जो है साल 2009 का काफी वाइडल हो रहा है ये ट्वीट साल 2009 में एक लड़की के बारे में है क्या लिखा है उन्होंने इस ट्वीट में और आज क्यों वो इतना रेलिवेंट है मैं हीना कुमावत फिल्मिंडोप आपको बताऊंगे नार्कोटिक्स कंट्रोर ब्यूरो ने रिया को गरफतार किया है और जो चार्ज़ लगे हैं उसके बारे में मैंने आपको बताया कि कैसे जो चार्ज है उनमें एक चार्ज ऐसा है जिसके लिए उन्हें 20 साल तक की सजा हो सकती है हाला कि ये सारे अभी चार्ज़ साबित किये जाएंगे लेकिन जो चार्ज़ लगे हैं उसमें एक चार्ज ऐसा है कि 20 साल की सजा हो सकती है तो इस ट्वीट में रिया ने एक ऐसी लड़की का जिक्र किया है कि एक लड़की है जिसको साड़े चार साल जो है जेल में रहना पड़ा क्योंकि उसका अपराद ये था कि उसने नार्खोटिक्स ट्राफिकिंग की थी और ये जो है बहुत ही जादा बीयर्ड और डरा देने वाली स्टोरी थी इस बारे में उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है तो जाहिर सी बात है कि ये जो आज उनका ट्वीट है ये काफी वाइरल हो रहा है और लोग जो है इस ट्वीट के बारे में उसके नीचे ये लिख रही है कि अब जो है रिया का भी ऐसा ही कुछ हाल होने वाला है और साल 2009 यानि की 11 साल पहले का ये ट्वीट है जब उन्होंने नार्कोटिक्स ट्राफिकिंग के बारे में एक लड़की के बारे में ये सुना था तो लिखा था कि कितनी हॉरिफाइंग स्केरी स्चोरी है और आज उनी पर कुछ ऐसे ही चार्जिस लगे हैं जिसकी वज़े से आज जो है उन्हें गिरफतार किया गया है हाला कि ये चार्जिस अभी साबित होना बाकी है लेकिन ये सारे चार्जिस लगाए गए हैं और जैसे ही उनके गिरफतारी की खबर आई है उनका ये ट्वीट जो है साल 2009 का काफी वाइरल हो रहा है